अबता से मैं कांगडा के दौरे पे हूँ और उन सब जगा पे हमने पहुंचने की कोशिश की है जहां पे इस जल प्रास्ती के दौरान लोगों के घर तबा हो गए धस्त हो गए और या दूसरे नुक्सान जो है पेश आये हैं और कांगडा में जो हमने टोटेल्टी में देखा कि लगवग एक ही पैटरन पे ये नुक्सान हुआ है कि पहाड़ियां पहाड जो है हमारे धसे हैं दर्के हैं या जिनको आप सिंकिंग कहते हैं तो वो हर जगा सामने आया है और कई स्थानों में तो जैसे हम सुला में कल गए थे जिस ठंक से वहाँ पे नुक्सान हुआ ऐसा था कि जैसे धर्क्ती पट गई हो गए और वो सारे मकान जो है धराशाई हो गए चार सो के आसपास जो पूरे तरह धराशाई हो गए और तेरा सो टोटल जो है कोई पार्शली डैमेज हुआ या फुली डैमेज हुआ लेकिन चार सो तो पूरी तरह डैमेज हो गए अगर आप उनको जाके अगर आप देखें जगा जगा उनको देखके कि क्या इसमें लोग बचे होंगे क्या कोई इसमें बच सकता है लेकिन कांगणा में टोटल कैजूल्टी नो हुई है और इसको इस लेबल पर मिनिमाइज करने में जिला के लोगों का भी बहुत बड़ा हाथ है कि उन्होंने बहुत सहरा दिया एक दूसरे को अगवग चारसों लोगों की जाने चली गई है बारा हजार क्रोड रुपे का नुकसान हुआ है तो इस समय यह राजनीती का भिश्य नहीं है मैं यह कह देना चाहता हूं कि यह करोना से भी जिहानक मंदर जो है हिमाचल परदेश ने देखा है जिस करोना की वो उर्फ सरकार बात करती रही है इसमें तो बस्तियां की बस्तियां उजड़ गई महले के महले उजड़ गए नगर तबाह हो गए तो इसलिए हम कोई राजनीती नहीं करना चाहते है हमें हिमाचल परदेश की जंता ने जो मैंडेट दिया है हम उस मैंडेट के मताविक हर अख उस व्यक्ति तक पहुंच बुनाने का प्रयास कर रहे हैं जो हमारा राजधर्म है जिसके लिए लोगों ने हमें सत्ता में बठाया है और अगर भारत्यय जनता पार्टी के नेताओं को लगता है कि कुछ और किया जाना है तो बता सकते हैं हम हर वो कदम उठाने के लिए त्यार हैं जो माचल परदेश की जनता के इत्मे हैं जो हमारे माइनिंग डिपार्टमेंट के आफिसर्स हैं एक तो वो देख रहे हैं लेकिन मैंने इनको सुझेस्ट भी किया है कि आपको कोई बड़ी एजंसियां हाइर करें जिससे कि पहाडों की नेचर और जो अस्थितियां पैदा हुई है उसके बारे में एक्जेक्ट रिपोर्ट जो है हमारे सामने आ जाए भी है विशलेशन होके कई जगा नुक्सान तो बादल फटने से हुआ फ्लैश फ्लट से हुआ या नदियों में पानी ज्यादा आने से हुआ या फिर डेमों का पानी छोड़ने से हुआ वो एक अलग मसला है लेकिन इंडेक्ती खिवा फिर डांगना के यौभा की जो पहारीय अ एक ही पैर्टन पर घूदर के हैं जो आला मुखी में भी अमने देखा जो प्मकना में भी देखा जूला में भी यह जो ऑंगना सेमें क्या ये सिर्फ लगातार बारिश के चलते सैचुरेशन से पाहडिया गोजनी उठा पाई उस वज़ा से हुआ है जा कि कोई इसके और साइंटिफिक कारण है तो जहां जहां ये हुआ है उसका अनल्सिस करवा के ही आगे के कारिक्रम चलाए जा सकते हैं हर डिपार्टमेंट्स के ऐसे लोगों का भी हम चियन करेंगे जिनों ने रास्दी में अपने जान जोकिम में डालके सेवाएं दिये हैं तो इसलिए यहां पर जितना जानी नक्सान को मिनिमाइज किया जा सकता था वो कांगडा परशाशन ने किया है और NDRF, SDRF या दूसरे हवाई सेवाएं जो भी इस्तेमाल करके किया जा सकता था वो सारा किया गया है और हर तरह की सेवाएं हम बहाल करने में सफल हैं चाहे हमने वो आंशिक की हो, आल्टरनेटरली की हो या किसी भी धंक से की हो वो हमने की हैं और लेकिन यह जरूर है कि कांग्रा में पाडियों का दर्कना एक चिंता का विश्या है एक निया मामला जो है यह पेश आया है जिसमें की मौके पे जाके पता लगता है कि किस थंक से मकान जो है तूटे हैं मकान ही ने तूटे हैं लोगों के दिल तूटे हैं और एक बहुत बड़े जैसे हथोड़े की मार जो है उनके दिल और दमाग पर पड़ी है तो हम हिमाचल के उन उस जनता के साथ हैं और हर तरह से जो भी संबब मदद होगी वो हम करें तूटे हैं